बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं Quality, और जिसमें हम जान रहे हैं मिस्टर Gessler के बारे में, उनके व्यापार के बारे में, और आज के वीडियो में जानते हैं उनके भाई के बारे में। चलो बच्चों, करते हैं इस चैप्टर के चौथे भाग की शुरुआत। They get it all, he said. They get it by advertisement, not by work. They take it away from us who love our boots. It comes to this. Presently, I have no work. Every year it gets less. You will see. तो बच्चों, अपनी ही भाषा में जर्मन और इंग्लिश को मिक्स करते हुए मिस्टर Gessler बोल रहे हैं, दे गेट इट ऑल मतलब उनको सब कुछ मिल जाता है। They get it by advertisement यानी कि विज्ञापन दे के उन लोगों को वो मिल जाता है। किन लोगों की बात हो रही है, कर रहे हैं बच्चों मिस्टर Gessler? वो बात कर रहे हैं बड़ी-बड़ी दुकानों की, बड़ी-बड़ी फर्म्स की जो जूते बनाती हैं। और वो बोल रहे हैं कि भाई उनको बहुत सारे ग्राहक मिल जाते हैं। कैसे मिल जाते हैं? विज्ञापन से। नॉट बाय वर्क मतलब काम से उनको नहीं मिलते हैं, अपने अच्छे जूते बनाने के कारण उनको ग्राहक नहीं मिलते, अपने विज्ञापन के कारण मिलते हैं। They take it away from us, वो हमसे हमारे ग्राहक ले जा रहे हैं। Who love our boots, who love our boots मतलब जो अपने जूतों से प्रेम करते हैं। यानी मिस्टर Gessler बोल रहे हैं कि हम लोग जो अपने जूतों से बहुत प्रेम करते हैं, हम लोगों से ये बड़ी-बड़ी फर्म्स, बड़ी-बड़ी दुकानें ग्राहक ले जा रही हैं। इट कम्स टू दिस मतलब अब ये हालत यहाँ तक आ गई है। प्रेजेंटली मतलब आज, प्रेजेंटली है ना, यहाँ पे प्रेजेंटली लिखा है पर इसका मतलब क्या है, प्रेजेंटली मतलब आज, वर्तमान में आई हैव नो वर्क, मेरे पास काम ही नहीं है। Every year it gets less, हर साल काम कम होता जा रहा है। यू विल सी, तुम देखो। And looking at his lined face I saw things I had never noticed before. और फिर बच्चों मैंने क्या किया, यानी लेखक ने क्या किया, लेखक ने मिस्टर Gessler का चेहरा देखा जिस पे झुर्रियाँ थी, और मेरे को वो चीज़ें दिखाई दी जिनके ऊपर मैंने कभी ध्यान नहीं दिया था पहले। Bitter things and bitter struggle, पीड़ादायक चीज़ें दिखी मुझे उनके चेहरे पर, और पीड़ादायक उनका जो स्ट्रगल था, संघर्ष था, वो दिखा। And what a lot of grey hairs there seemed suddenly in his red beard. और उनकी वो जो लाल दाढ़ी थी ना, उसमें अचानक से बहुत सारे ग्रे हेयर दिखने लगे, सफ़ेद बाल से दिखने लगे। तो बच्चों यहाँ पे जो हमने तीन वर्ड्स पढ़े हैं उन्हें रिवाइज करते हैं। देखिए, एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट मतलब विज्ञापन। नोटिस्ड यानी कि ध्यान दिया। बिटर मतलब पीड़ादायक।
As best I could, I explained the circumstances to those ill-omened boots. फिर मैंने क्या किया भाई, जितना संभव हो सकता था उतना अच्छे से मैंने समझाया जो हालत थी उन इल ओमंड मतलब उन मनहूस जूतों की, यानी कि भाई किस हालत में मैंने वो मनहूस जूते खरीदे थे, मैंने वो समझाया। But his face and voice made so deep an impression that during the next few minutes I ordered many pairs. पर बच्चों, जो मिस्टर गेस्लर का जो चेहरा था और जो आवाज़ थी, उसने इतनी गहरी छाप छोड़ दी थी अगले कुछ मिनटों में कि मैंने आदेश दे दिया कि बहुत सारे मेरे लिए जूते बनाने हैं। They lasted longer than ever. अब वो जो जूते बने थे मिस्टर गेस्लर के द्वारा, वो और भी ज़्यादा लंबे समय तक चले। And I was not able to go to him for nearly two years. और मैं लगभग दो साल तक मिस्टर गेस्लर के पास नहीं जा पाया। It was many months before my next visit to his shop. और कई महीने हो गए जब मैं फिर उनकी दुकान में दोबारा गया तब। This time it appeared to be his elder brother. और इस बार प्रकट हुए मिस्टर गेस्लर के बड़े भाई, handling a piece of leather, जिन्होंने संभाला हुआ था पीस, एक लेदर का, एक चमड़े का एक टुकड़ा। तो बच्चों यहाँ पे देखिए कौन कौन से हमने शब्द पढ़े हैं। पहला है एक्सप्लेन्ड यानी कि समझाया, सर्कमस्टेंसेस मतलब हालत, इल ओमंड मतलब मनहूस, डीप यानी गहरा, इम्प्रेशन मतलब प्रभाव या फिर छाप, ऑर्डर्ड मतलब आदेश दिया, लास्टेड मतलब टिकना, अपीयर्ड मतलब प्रकट हुआ और हैंडलिंग मतलब संभालना। Well Mister Gessler, I said, how are you? अब मैंने उनके बड़े भाई से कहा कि मिस्टर गेस्लर आप कैसे हैं? He came close and peered at me. वो मेरे पास आए और उन्होंने मुझे बहुत ध्यान से देखा, बहुत सावधानी से देखा। I am pretty well. और उन्होंने क्या कहा? मैं काफ़ी ठीक हूँ। He said slowly, उन्होंने धीरे से कहा। But my elder brother is dead. पर मेरे जो बड़े भाई हैं उनकी मृत्यु हो चुकी है। And I saw that it was indeed himself, but how aged and worn. और फिर मैंने देखा कि अरे ये तो वही मिस्टर गेस्लर है, पर उनकी कितनी ज़्यादा उम्र हो चुकी है और वो कितने ज़्यादा वॉर्न यानी कि बीमार, मुरझाए हुए दिख रहे हैं। And never before had I heard him mention his brother. और इससे पहले तो कभी भी उन्होंने अपने भाई का उल्लेख नहीं किया। मच शॉक्ड, मैं काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो गया, स्तंभित हो गया और फिर मैंने बुदबुदाया, ओह I am sorry, मुझे क्षमा कर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पे देखिए हमने क्या-क्या शब्द पढ़े हैं। देखो, पहला है पियर्ड मतलब सावधानी से देखा।
वॉन मतलब बीमार या फिर मुरझाया हुआ। शॉक्ड मतलब स्तंभित और मर्मर्ड मतलब बुदबुदाया। यस ही आंसर्ड, और उन्होंने उत्तर दिया हाँ। He was a good man, he made good boot. वो बहुत अच्छे व्यक्ति थे और उन्होंने बहुत अच्छे जूते बनाए थे। मतलब मिस्टर गेस्लर के जो भाई हैं वो बोल रहे हैं कि भाई वो बहुत अच्छे थे, उन्होंने बहुत अच्छे जूते बनाए। बट ही इज़ डेड, पर वो अब मर चुके हैं। And he touched the top of his head where the hair had suddenly gone, as thin as it had been on that of his poor brother. तो बच्चों फिर मिस्टर गेस्लर ने क्या किया, अपने जो सर का जो ऊपर का हिस्सा था उसे छुआ, जहाँ पर अचानक से बाल जा चुके थे और इतने पतले हो चुके थे जैसे कि वो बता रहे हो कि उनके भाई भी ऐसे ही थे। टू इंडिकेट, इशारा करने के लिए, I suppose the cause of his death, अपने भाई की मृत्यु का कारण। Do you want any boots, क्या तुम्हें कोई जूते चाहिए? फिर मिस्टर गेस्लर ने कहा। And he held up the leather in his hand. It is a beautiful piece. और फिर उन्होंने अपने हाथ का वो चमड़ा उठा के दिखाते हुए कहा कि ये एक बहुत ही खूबसूरत पीस है, बहुत ही खूबसूरत टुकड़ा है। तो बच्चों इंडिकेट का मतलब क्या होता है? इंडिकेट यानी कि इशारा करना। क्या आएगा बच्चों, कैसे लिखेंगे हम इशारा? ऐसे नहीं लिखेंगे, कैसे लिखते हैं? इशारा करना। तो बच्चों कहानी में आगे क्या हुआ जानेंगे हम अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।